देखिए एक्सरसाइज 3.3 का फर्स्ट सवाल, ठीक है, कहता है कि निम्नलिखित परिपूर्ण वर्ग संख्याओं के वर्गमूल में अंकों की संख्या ज्ञात करें। ए, इसमें देखिए टोटल आठ सवाल है और सभी में जो संख्या दिया हुआ है ये सब परिपूर्ण वर्ग संख्या है, तो इसमें वर्गमूल में अंकों की जो संख्या है वो ज्ञात करना है। तो आइए सभी सवाल को हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए सवाल नंबर एक, एक का ए, ए में पहला सवाल, ठीक है, इसमें संख्या दिया हुआ है चौंसठ और कह रहा सवाल कि इसका वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी है इसे बताइए। तो हम एक कॉन्सेप्ट आपको हम बताए थे कि सबसे पहले n का मान निकालिए कि जो संख्या दिया हुआ है उसमें n कितना है। अब n क्या होता है, तो जो संख्या दिया हुआ है उसमें अंकों की संख्या कितनी है इसे देखिए। तो देखिए एक और एक दो, ये दो अंकों की संख्या है, यानी n का मान दो है, ठीक है। अब n सम है कि विषम है, तो देखिए दो क्या है, सम संख्या है, यानी n का मान सम है। तो अगर n का मान सम हो तो जो संख्या दिया हुआ है उसमें देखिए वर्गमूल में अंकों की संख्या, अंकों की संख्या निकालने के लिए एक हम सूत्र बताए थे एन बाई टू। कोई भी संख्या दिया हुआ है अगर उसमें अंकों की संख्या सम है तो उस संख्या के वर्गमूल में अंकों की जो संख्या होगी वो एन बाई टू होगी, ठीक है। अगर विषम है, एन का मान अगर विषम है तो n plus one by two होगा। यही दो कॉन्सेप्ट है और इसी पे हम सभी सवाल को सॉल्व कर देंगे। तो हम देख रहे हैं कि इस संख्या में अंकों की संख्या दो है, एन का मान दो है जो कि सम है, तो इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या एन बाई टू होगी। तो देखिए एन का मान दो और बटा में दो है, तो दो से दो काट देंगे, कितना होगा एक, यानी कि पह, पहला का ए का पहला सवाल इसका जो आंसर होगा वो एक होगा, यानी यानी कि इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या एक होगी, ठीक है। अब देखिए सवाल नंबर दो, इसमें आपको दिया हुआ है एक सौ चौवालीस, ये संख्या दिया हुआ है और आपको इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या निकालनी है। तो देखिए पहले हम यहाँ निकालेंगे एन का मान, तो इसमें देखिए कितना अंक है, एक दो तीन अंक है, यानी एन का मान तीन है। तीन क्या है, विषम है।
तो जब विषम है तो हम जानते हैं कि अगर n का मान विषम है तो वर्गमूल में अंकों की संख्या जो होगी वो n plus one by two होगी, ठीक है। तो n का मान तीन प्लस एक और बटा में दो, तीन और एक चार, चार बटा दो, इसको काट देंगे तो दो होगा, यानी कि इस संख्या का वर्गमूल में अंकों की संख्या दो होगी। इसका आंसर हो जाएगा दो, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। सवाल नंबर तीन देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है नाइन एट जीरो वन, ये संख्या है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, n का मान निकालेंगे। तो n कितना है, एक दो तीन चार, यानी कि टोटल ये चार अंकों वाली संख्या है। तो इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या निकालना है। आप यहाँ लिखिएगा कि संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या, ठीक है, इतना बराबर। तो सम है तो सम के लिए होता है एन बाई टू, तो एन का मान चार और इसको दो से भागा देंगे तो दो दूनी का चार, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा दो। इसका वर्गमूल आप निकालिएगा तो वर्गमूल में अंकों की संख्या दो होगी, ठीक है। सवाल नंबर चार, इसमें संख्या दिया हुआ है तीस चौंसठ बावन, ठीक है, ये संख्या है और इसमें वर्गमूल में अंकों की संख्या निकालनी है। तो n का मान निकालिए सबसे पहले। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि ये जो संख्या है ये छः अंकों वाली संख्या है। तो n का मान छः, यानी कि ये सम है, तो सम है तो संख्या कितनी होगी, इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या निकाल रहे हैं। तो अगर n का मान सम है तो एन बाई टू, ये फार्मूला हम बताए हैं आपको। तो n का मान छः और इसको दो से भागा देंगे तीन, यानी कि इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या तीन होगी। बिना वर्गमूल हम निकाले, देखिए सूत्र के सहायता से हम आंसर निकाल ले रहे हैं, ठीक है। आप इसका वर्गमूल निकालिए गुणनखंड विधि से और देखिएगा जो वर्गमूल आएगा उसमें अंकों की संख्या तीन ही होगी, ठीक है। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर पाँच, इसमें दिया हुआ है निन्यानवे आठ डबल जीरो, ठीक है, ये संख्या है। तो देखिए n का मान कितना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंकों की संख्या है, पाँच विषम है, तो विषम है तो वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी होगी, तो विषम है तो n plus one by two होगी, ठीक है। सम रहेगा तो एन बाई टू और विषम है तो n plus one by two होता है, ठीक है। तो n का मान पाँच है और इसमें एक जोड़ देंगे और बटा में दो, तो देखिए पाँच और एक छः, छः बटा दो, दो तिया छः, यानी कि इस संख्या का वर्गमूल में अंकों की संख्या तीन होगी, तीन उत्तर होगा, ठीक है।
अब देखिए सवाल नंबर छः, इसमें दिया हुआ है चौवालीस नवासी, ठीक है, चार अंकों की संख्या है, यानी एन का मान चार है, चार सम होता है। तो देखिए संख्या निकाल रहे हैं, कौन सी संख्या निकाल रहे हैं, तो इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या निकाल रहे हैं। पूरा हम नहीं लिख रहे हैं, आप यहाँ पे पूरा लिख लीजिएगा कि संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या, ठीक है। तो एन का मान सम है तो एन बाई टू हो जाएगा, एन का मान चार और इसको दो से भागा देंगे तो दो दूनी का चार, यानी कि वर्गमूल में अंकों की संख्या दो हो जाएगी। ये आपका उत्तर हो गया। सवाल नंबर सात देखिए, इसमें दिया हुआ है सत्ताईस दो सौ पच्चीस, ठीक है, ये संख्या दिया हुआ है और इसमें कह रहा है कि संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या बताइए। तो देखिए सबसे पहले तो एन का मान हम निकालेंगे, कितने अंकों की संख्या है, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंकों की संख्या है, यानी एन का मान विषम है। तो जब एन का मान विषम हो तो संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या जो होगी वो n plus one by two होगी। विषम रहता है तो एन में एक जोड़ देते हैं और सम रहता है तो एन बाई टू कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए एन का मान पाँच है और पाँच में एक जोड़ देंगे तो छः हो जाएगा, यानी कि छः बटा दो, दो तिया छः, यानी कि उत्तर हो जाएगा तीन। इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या तीन होगी, ये आपका उत्तर है। आखिरी सवाल, सवाल नंबर आठ, इसमें दिया हुआ है तीन सौ नब्बे छः सौ पच्चीस, ये संख्या है, ठीक है। तो इसमें n का मान कितना है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि ये छः अंकों वाली संख्या है, तो n का मान सम है। तो सम के लिए हम फार्मूला जानते हैं। देखिए संख्या यानी कि इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या बराबर n by two. N by two क्यों लिखे, क्योंकि n का मान सम है, सम रहता है तो एन बाई टू लिखते हैं, अगर n का मान विषम है तो n plus one by two लिखते हैं, ठीक है। n का मान छः और बटा में दो, दो तिया छः। देखिए यानी कि इस संख्या का जब वर्गमूल आप निकालिएगा तो इसमें अंकों की संख्या तीन होगी, ठीक है। देखिए सवाल नंबर एक का ए, इसमें जितना भी सवाल था सभी को सॉल्व कर दिए। अब सवाल नंबर एक का बी देखिए, इसमें कहता है कि रिक्त स्थानों को भरे। देखिए पहला ये संख्या दिया हुआ है और इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी होगी ये यहाँ पे आपको भरना है। और दूसरा में भी देखिए एक संख्या दिया हुआ है और कह रहा है कि इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या निकालिए, ठीक है। तो देखिए सवाल एक और दो को हम सॉल्व करते हैं।
देखिए सवाल नंबर एक, एक का बी, बी का पहला सवाल, इसमें संख्या दिया हुआ है चौवालीस जीरो सोलह जीरो चार, ये संख्या दिया हुआ है और कह रहा है कि इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी होगी। यहाँ पे खाली स्थान है, भरना है। तो ठीक है, एन का मान सबसे पहले हम निकालेंगे, यानी कि ये जो संख्या है कितने अंकों की संख्या है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि ये जो संख्या दिया हुआ है ये सात अंकों की संख्या है। ठीक है, यानी एन का मान है विषम, तो विषम है तो वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी होगी। तो विषम के लिए हम जानते हैं कि n plus one by two होता है। ठीक है, तो देखिए एन का मान सात है और प्लस में एक और बटा में दो, सात और एक जोड़ देंगे तो आठ हो जाएगा और बटा में दो, दो चौके आठ, यानी कि पहला सवाल में जो खाली स्थान है उसके जगह पे लिख दीजिएगा चार, यानी चार उत्तर होगा। यानी कि जो संख्या है इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या चार होगी। ठीक है, अब देखिए दूसरा सवाल, इसमें संख्या दिया हुआ है इकतीस छत्तीस अठहत्तर चालीस उनचास। दूसरा में ये संख्या आपको दिया हुआ है और कह रहा है कि इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या कितनी होगी, खाली स्थान है यहाँ पे आपको भरना है। ठीक है, तो पहले तो एन का मान निकालिए, यानी कि ये जो संख्या दिया हुआ है ये कितने अंकों की संख्या है। तो गिनती करिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी कि ये दस अंकों की संख्या है। और दस क्या है, तो सम है, यानी एन का मान सम है। तो देखिए संख्या निकाल रहे हैं, कौन सी संख्या हम निकाल रहे हैं, तो इस संख्या के वर्गमूल में अंकों की संख्या निकाल रहे हैं। ठीक है, तो जब सम है एन का मान तो एन बाई टू हो जाएगा। तो एन का मान दस है और इसको दो से भागा देंगे तो दो पच्चीस दस, यानी कि इसके वर्गमूल में अंकों की संख्या पाँच होगी। ये आपका उत्तर हो गया।